दोस्तों, शायद आपको पता नहीं, मैं और शैला राशिद एक साथ पढ़ा करते थे अलग अलग स्कूल में। तो भैया एक दिन माट साहब ने खड़े होकर हमसे बोला कि भाई बताओ बड़े होके क्या क्या बनोगे। तो कोई कहता कि पुलिस वाला, कोई कहता आर्मी वाला, कोई कहता कि भाई मैं आईएएस बनूंगा, कोई एस्ट्रोनॉट। तो उसके बाद बहन शैला राशिद खड़ी हुई और बहन शैला राशिद ने खड़े होकर बोला, माट साहब हम बड़े होकर स्टूडेंट बनेंगे। माट साहब ने अपना सर पकड़ा और कहा ये तो JNU जाएगी। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं JNU में पढ़ रहे कुछ बूढ़े बच्चों की और उनके द्वारा फैलाए गए उपद्रव की। तो देखते रहिए Aaj ki Taza khabar, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो दोस्तों JNU में टैक्स पेयर्स की मनी से कुछ बूढ़े बच्चे पढ़ते हैं। वो बूढ़े बच्चे आए दिन सड़कों पर उतरकर जाम लगा देते हैं और किसी को हिलने नहीं देते। वही टैक्स पेयर जो उनके पैसे भरता है, वो टैक्स पेयर उस जाम में फंसा रहता है और कुछ नहीं कर पाता। ऐसे में टैक्स पेयर को बिल्कुल वैसा ही लगता है जैसा वो अपने उस बच्चे की फीस भरते हुए फील करता है जो तब पैदा हुआ था जब वो दो साल के लिए काम से बाहर गया हुआ था और जब वो वापस आया तो पत्नी ने कहा सरप्राइज। अब भैया माजरा क्या है वो जान लेते हैं। तो भैया इन बूढ़े बच्चों की बढ़ गई है फीस और इनसे छीन लिया गया है इनके हॉस्टल के कमरों को डांसिंग कमरा। वैसे तो डांसिंग कार होती है पर जो एक्चुअल शब्द है वो हम बोल नहीं सकते, तो इसलिए हम बोल रहे हैं डांसिंग कमरा। तो डांसिंग कमरा बनाने का अधिकार। जी हाँ, फीस बढ़ाने के साथ साथ हॉस्टल के कुछ नियम भी चेंज कर दिए गए हैं और नियम बड़े कठोर है भाई साहब, बड़े कठोर है। हाय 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 हाय, सहन ही नहीं होता। तो दोस्तों नियम जानने से पहले हम जान लेते हैं कि फीस कैसे कैसे बढ़ाई गई है। तो भैया जो मेस का बिल है वो पहले ही जैसा है, यानी कि जितना खाना खाओगे जितना बिल बनेगा उतना ही आपसे चार्ज किया जाएगा। ये पहले भी ऐसा ही होता था, अभी भी ऐसा ही होता है, तो इसका मतलब नो चेंज। फिर अगर एस्टेब्लिशमेंट चार्जेस की बात करें तो पहले भी ग्यारह सौ रुपये पर सेमेस्टर लिया जाता था, अभी भी उतना ही लिया जाता है। फिर क्रॉकरी या यूटेंसिल्स की बात करें तो पहले भी ढाई सौ रुपये का चार्जेस लगते थे, अभी भी ढाई सौ रुपये ही चार्जेस लगते हैं। न्यूज़पेपर पहले भी पचास रुपये साल का चार्ज लिया जाता था और अभी भी पचास रुपये साल का ही चार्ज लिया जाता है। चेंज हुआ है तो क्या चेंज हुआ है भैया? रूम का रेंट। रूम दो तरीके के हैं, एक सिंगल ऑक्यूपेंसी, एक डबल ऑक्यूपेंसी। जो सिंगल ऑक्यूपेंसी का रूम है वो पहले बीस रुपए पर मंथ के भाड़े पर मिलता था और अब उसको बढ़ा के छह सौ रुपये पर मंथ कर दिया गया है।
और जो डबल ऑक्यूपेंसी है वो पहले दस रुपये पर मंथ के भाड़े पर मिलता था और अब उसे बढ़ाकर एक आदमी के लिए तीन सौ रुपये का भाड़ा कर दिया गया है। यानी कि दिल्ली के हार्ट में जो जगह है, साउथ दिल्ली के मेन पॉश इलाके पर जो जगह है, वहां का जो रेंट है पर मंथ का एक कमरे का, वो अब तीन सौ रुपये या फिर छह सौ रुपये हो चुका है। उसके अलावा अभी तक बिजली का जो बिल था या पानी का जो बिल था वो JNU के स्टूडेंट्स नहीं भरा करते थे, लेकिन अब उनसे वो बिल मांगा जाएगा कि जितना वो यूज़ करेंगे उतना वो पे करेंगे। और साथ ही साथ जो वर्कर्स काम करते हैं, जो लोग काम करते हैं हॉस्टल्स के रख रखाव में, मेस के रख रखाव में, कुक जो होते हैं, उन सभी की जो सैलरी होती है उसका जो एक्चुअल अमाउंट बनता है उसको डिवाइड करके सभी से लिया जाएगा, जो कि सत्रह सौ रुपये पर मंथ बनेगा। अगर हम इसको पूरा जोड़ लें और साल की हॉस्टल की फीस निकाल लें तो भैया वो आती है कुछ छब्बीस हजार पाँच सौ रुपये। अब वहीं JNU के पास ही है आईआईटी। आईआईटी दिल्ली का हम अगर किराया देखें, हॉस्टल की फीस देखें, तो भैया हॉस्टल की फीस आती है वहां पर बत्तीस हजार रुपये पर सेमेस्टर, यानी कि चौंसठ हजार रुपये पर ईयर। एक तरफ छब्बीस हजार पाँच सौ रुपये, दूसरी तरफ चौंसठ हजार रुपये। मगर पूरे देश की चिंता करने वाले बूढ़े बच्चों ने कभी आईआईटी के बच्चों के लिए प्रोटेस्ट नहीं किया। प्रोटेस्ट किया तो तब जब खुद उन पर आई, और फिर कह रहे हैं कि हम तो पूरे देश के लिए लड़ाई कर रहे हैं। वाह। अब भैया कुछ कमबख्त चोमू ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि JNU भारत की बेस्ट यूनिवर्सिटी है, भारत का मान सम्मान बढ़ाती है विश्व स्तर पर। तो भैया उनको मैं बताना चाहता हूं, आईआईटी दिल्ली की जो वर्ल्ड रैंकिंग है वो है 548, जो JNU की वर्ल्ड रैंकिंग है वो है 974, आईआईटी दिल्ली की जो India में रैंकिंग है वो है 3 और JNU की India की रैंकिंग है 16। तो कौन बेटर है बे? बताइए कौन बेटर है? वहीं दोस्तों एक और कंपैरिजन करते हैं, कंपैरिजन करते हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी और JNU का। दिल्ली यूनिवर्सिटी में जो हॉस्टल की फीस ली जाती है वो होती है ईयरली उनतीस हजार पाँच सौ रुपये। वहीं JNU में जो हॉस्टल की फीस अब बढ़ाकर कर दी गई है वो ईयरली हो गई है छब्बीस हजार पाँच सौ रुपये। तो अभी भी दिल्ली यूनिवर्सिटी की जो हॉस्टल फीस है वो ज़्यादा है। वहीं अगर हम रैंकिंग की बात करें उन चोमों के लिए जो ये कहते हैं कि JNU भारत की प्रतिष्ठा बढ़ा रहा है वर्ल्ड स्तर पर, तो भैया दिल्ली यूनिवर्सिटी की जो वर्ल्ड रैंकिंग है वो है 608 और JNU की है 974 वर्ल्ड में रैंकिंग। और अगर India की बात करें तो India में दिल्ली यूनिवर्सिटी की जो रैंकिंग है वो है 7 और JNU के 16। कौन बेटर है बताइए, कौन बेटर है बता। तो भैया इन बूढ़े बच्चों की जो JNU के प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनकी थोड़ी सी मदद हम कर देते हैं, क्योंकि इनको फीस भरने में बड़ी दिक्कत हो रही है। तो भैया ऐसा है, गवर्न आई ऐप पर आप 1 लाख रुपया जीत सकते हैं।
आपको करना क्या है कि आप इस ऐप पे जाइए, वहां पर एक कॉन्टेस्ट चल रहा है जिसमें आपको बताना है कि आप कैसा भारत देखना चाहते हैं 2030 में। भारत की जो भी समस्याएं हैं उनका क्या निवारण है, उसको आप इस ऐप पर लिखिए और इस ऐप पर लिखकर बताइए कि भारत की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन कैसे हो सकता है। और जो भी बढ़िया से बढ़िया एंट्री वहां पर होगी उसको एक लाख तक का इनाम दिया जाएगा। इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। जो आई बटन में आप वीडियो देख रहे हैं उसमें पूरा प्रोसेस ढंग से समझा रखा है कि किस तरीके से आप ये कॉन्टेस्ट खेल सकते हैं और एक लाख रुपए जीत सकते हैं। तो भैया एक लाख रुपए जीतिए और हॉस्टल की फीस भरिए। तो भैया मुद्दा केवल ये नहीं है कि फीस बढ़ गई है, मुद्दा ये है कि नियम चेंज हो गए हैं। भैया डांसिंग कमरा अब नहीं बन पा रहा है। तो अब देखते हैं कि अलग नियम क्या हो गए हैं। नियम जो अलग हुए हैं वो हुए हैं रात साढ़े ग्यारह बजे के बाद कर्फ्यू टाइम है भैया, कोई बाहर बाहर नहीं जा सकता, सब अपने कमरों में जाओ और आराम से सो जाओ। उसके बाद एक अप्रोप्रिएट ड्रेस कोड होना चाहिए। साथ साथ साढ़े दस बजे के बाद कोई भी स्टूडेंट किसी दूसरे के कमरे में नहीं जाएगा। ऑपोजिट सेक्स के जो Boodhe Bachhe हैं वो एक दूसरे के रूम में कभी नहीं जाएंगे। कोई भी विजिटर साढ़े दस बजे के बाद बिल्कुल नहीं आएगा। हॉस्टल का जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो विजिटर की एंट्री को डिनाई भी कर सकता है। तो दोस्तों ये सभी नियम पहले यहाँ पर नहीं थे, अब यहाँ पर अप्लाई हो रहे हैं और कुछ ऐसे ही नियम दिल्ली यूनिवर्सिटी में भी लागू किए जाते हैं। तो भैया JNU SU को ये जो नियम है, ये जो रूल्स हैं वो पेट्रियार्कल लग रहे हैं। अब भैया रूल्स तो लड़का और लड़की दोनों पर सेम तरीके से इंपोज किए जा रहे हैं, तो पेट्रियार्कल कैसे है मुझे समझ में नहीं आ रहा है। पर चलिए JNU के लोग ज़्यादा पढ़े लिखे होंगे भैया, हम तो बस एमबीए किए हुए हैं, हम कहाँ पढ़े हुए हैं, वो बहुत ज़्यादा पढ़े हुए हैं भाई, उन्हें ज़्यादा समझ होगी, होगा कुछ JNU लॉजिक इसमें। अब भैया Twitter या सोशल Media पर एक पूरी भीड़ उमड़ पड़ती है इन बूढ़े बच्चों को सपोर्ट करने के लिए और वहां पर अलग-अलग तरीके के लॉजिक्स दिए जाते हैं इनको, इनके प्रोटेस्ट को सही बताने के लिए। डिस्पाइट कि इन्होंने एक लीडर को ऑलमोस्ट किडनैप कर लिया था, पुलिस को पेलम पेल मारा पीटा था, डिस्पाइट कि इनकी धक्का मुक्की पुलिस के साथ हुई थी, गाली गलौज पुलिस के साथ हुआ था, डिस्पाइट that इनको सही ठहराया जाता है सोशल Media के इन महानुभावों के द्वारा। अब भैया रवि नायर साहब ये भाई साहब बोलते हैं कि Modi ने बावन सौ करोड़ रुपए लगा दिए 2014 से 2018 तक एडवर्टीजमेंट करने में, और JNU में केवल एक साल का 401 करोड़ रुपया लगता है। तो भाई किसके ज़्यादा लगे पैसे वो बताएं, टैक्स पेयर का ज़्यादा पैसा कौन खा रहा है वो बताएं। और ये आंकड़े पढ़कर मैं तो भैया आश्चर्यचकित रह गया। मतलब 401 करोड़ रुपया एक साल का केवल इस बात के लिए खर्चे किए जा रहे हैं टैक्स पेयर की मनी से कि कुछ Boodhe Bachhe ये पढ़ सकें कि साउथ अफ्रीका में ब्रिटिशर्स ने क्या किया था जब साउथ अफ्रीका उनके अधीन था। साउथ अफ्रीका के बारे में स्टडी करने से भारत को फायदा क्या हुआ, ये Boodhe Bachhe हमें ये तो बताएं।
अब भैया ये भाई साहब ये भी कह रहे हैं कि Modi ने बावन सौ करोड़ रुपए खर्च कर दिए एडवर्टीजमेंट में। तो भैया हम आपको साफ बता दें कि बावन सौ करोड़ रुपए जो खर्चा किया है उनमें से मैक्सिमम एड जो की गई है वो की गई है स्वच्छ भारत की। अब स्वच्छ भारत की जो एड की गई है उससे 2018 सितंबर के महीने तक WHO के डेटा के हिसाब से एक लाख अस्सी हजार बच्चों की जान बची है स्वच्छ भारत मिशन के थ्रू। और, और उसी डेटा के अनुसार ये भी कहा गया है कि 2019 के अंत तक ये जो आंकड़ा एक लाख अस्सी हजार का है ये बढ़ के तीन लाख का हो जाएगा। तो भैया तीन लाख लोगों की बच-, तीन लाख बच्चों की जान बचाना तो वेस्ट था मेरे ख्याल से, जैसा इनका लॉजिक है। तीन लाख बच्चों की जान बचाना is wastage of money, पर बूढ़े बच्चों को ये पढ़ाना कि ब्रिटिशर्स ने साउथ अफ्रीका में क्या किया था is a good use of money. अब भैया एनडीटीवी की रिपोर्ट आती है, एनडीटीवी की रिपोर्ट ये कहती है कि चालीस प्रतिशत जो लोग हैं JNU के अंदर वो काफ़ी गरीब हैं। पर भाई साहब आईआईटी में भी तो रिक्शा पुलर के बच्चे जाते हैं और वो भी उतनी ही फीस देते हैं, तो भाई उनके लिए ये लॉ क्यों नहीं हो? तो भैया ऐसा किया जा सकता है कि जितने भी गरीब लोग हैं उनके लिए सब्सिडाइज रेट पर या फिर स्कॉलरशिप दिया जाए और बाकी सबसे पैसा वसूला जाए। तो दोस्तों अंत में बस यही कहना चाहूँगा कि जो गरीब बच्चे हैं, जो पुअर बच्चे हैं, उनको स्कॉलरशिप्स दी जाएं। हमारे टैक्स पेयर्स के जो मनी है उनको गरीब बच्चों को स्कॉलरशिप देने में लगाया जाए और जो बाकी समर्थ लोग हैं उनसे पूरी फीस वसूली जाए। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके बताइए वीडियो कैसी लगी। और साथ ही साथ आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं पेट्रियन डॉट कॉम पर। ये सपोर्ट बेहद वांछनीय है, हमें बेहतर कार्य करने के लिए प्रेरित करता है। आपको जो लिंक्स है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में, आई बटन में एंड एनोटेशन में मिल जाएंगे। साथ ही साथ आप हमें Twitter, Facebook, Instagram, Telegram सभी जगह पर फॉलो कीजिए। इन सभी के लिंक्स भी नीचे डिस्क्रिप्शन में हैं। आप देख रहे हैं aaj ki Taza khabar. जय हिंद, जय भारत।